Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आज की जो हमारी टॉपिक है, टोटल है आपके महात्मा गांधी से रिलेटेड ही प्रश्न है और आपके किसी भी एग्ज़ाम में यहाँ से प्रश्न ज़रूर देखने को मिलते हैं। तो चलिए आज जानते हैं महात्मा गांधी के विषय में। देखिए, महात्मा गांधी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। 2 अक्टूबर 1869 में गुजरात प्रांत के पोरबंदर नामक स्थान में इनका जन्म हुआ। इनकी माता का नाम पुतलीबाई, पिता का नाम करमचंद गांधी और पत्नी का नाम जो था कस्तूरबा गांधी था। नेक्स्ट जानिए इनके बारे में कि इनके जन्म तिथि मतलब 2 अक्टूबर को अहिंसा दिवस के रूप में तथा इनकी पुण्यतिथि 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, वे अठारह सौ तिरानवे में 1893 में एक मुकदमे की पैरवी में दक्षिण अफ्रीका गए और 1915 में वापस आ गए थे। याद रखेंगे, सबसे पहले ये अफ्रीका कब गए थे? अठारह सौ तिरानवे में ये मुकदमे की पैरवी करने के लिए दक्षिण अफ्रीका गए थे। नेक्स्ट है, गांधी जी के राजनीतिक गुरु को पूछा जाता है तो गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले थे। तो गांधी जी जी जो थे लियो टॉलस्टॉय से भी प्रभावित थे। गांधी जी ने 1906 में दक्षिण अफ्रीका में ही सत्याग्रह का पहला प्रयोग किया था। ये प्रश्न खूब बनते हैं कि महात्मा गांधी ने सबसे पहले सत्याग्रह का प्रयोग किस सन में और कहाँ किया था। तो याद रखेंगे 1906 में पहली बार किया था, दक्षिण अफ्रीका में किया था। नेक्स्ट देखेंगे, गांधी जी ने भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग कब किया था? अगर प्रश्न बने तो आप बताएंगे कि महात्मा गांधी जी ने भारत में पहला अपना सत्याग्रह 1917 में बिहार के चंपारण में किया था, जिसको चंपारण आंदोलन के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम रविन्द्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को महात्मा तथा सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रपिता कह के संबोधित किया था। तो याद रखेंगे कि महात्मा गांधी को जो महात्मा शब्द है उससे संबोधित रविन्द्रनाथ टैगोर, जबकि राष्ट्रपिता के नाम से सुभाष चंद्र बोस ने बोला था। आगे देखिए, महात्मा गांधी ने खिलाफत आंदोलन, जलियांवाला बाग कांड तथा रोलेट एक्ट के विरोध में 1920 में असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था। याद रखेंगे, असहयोग आंदोलन कब किया था? 1920 में किया था। क्यों किया था? तो खिलाफत आंदोलन, जलियांवाला बाग कांड तथा रोलेट एक्ट के विरोध में किया था। आगे देखते हैं, चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1920। ठीक है, आपको पता होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने चौरी चौरा कांड का नाम बदल के चौरी चौरा एक्शन ट्रेन जो चलती है उसके नाम पे रख दिया है, कांड की जगह एक्शन हो गया है। देखिए, चौरी चौरा कांड जो है आपकी 5 फरवरी 1922 को हुई थी। तो चौरी चौरा कांड से ही दुखी होकर महात्मा गांधी ने 11 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग कांड अगर पूछा जाए कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को हुआ था।
तो जानिए इसके बारे में कि जलियांवाला बाग कांड के विरोध में गांधी जी ने 1920 में केसरे हिंद की उपाधि लौटा दी थी। आपको बता दें कि केसरे हिंद की उपाधि अंग्रेज़ों ने भारत अंग्रेज़ों ने ही महात्मा गांधी को दी थी, ठीक है? आगे देखिए। जलियांवाला बाग कांड आपको पता हो गया कि 13 अप्रैल 1919 में हुआ था। आगे देखेंगे, महात्मा गांधी ने बे, बेलगांव अधिवेशन में, में मात्र एक बेलगांव अधिवेशन था जो कि 1924 में हुआ था, जिसमें कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में बने थे ये। आगे महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को 78 अनुयायियों के साथ दांडी यात्रा प्रारंभ की थी। याद रखेंगे, पूछा जाता है कब प्रारंभ की, तो 12 मार्च 1930 को आरंभ की थी, ठीक है। और 6 अप्रैल 1930 को 388 किलोमीटर यात्रा कर दांडी में नमक बनाकर नमक कानून को तोड़ा था, ठीक है। आगे देखेंगे, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? जब इन्होंने दांडी यात्रा अपनी प्रारंभ की और नमक कानून को तोड़ा था, उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ हुआ था। आगे देखते हैं, देखिए आगे है इसमें आपके कि 7 अप्रैल 1934 को गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को समाप्त कर दिया था। 1916 ईस्वी में गांधी जी ने अहमदाबाद के निकट साबरमती आश्रम की स्थापना की थी। साबरमती आश्रम की स्थापना कब की गई थी? तो 1916 में की गई थी। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ था, याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। 1942 में प्रस्तुत क्रिप्स प्रस्ताव को गांधी जी ने पोस्ट डेटेड चेक कहा था। 8 अगस्त 1942 को प्रारंभ भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। 1931 में लंदन में हुए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने कांग्रेस का नेतृत्व किया था। याद रखेंगे कि तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे, जिसमें 1931 में जब लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था तब उसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने किया था। भीमराव अंबेडकर जो तीनों अधिवेशन हुए थे गोलमेज सम्मेलन वाले, उसमें शामिल थे। आगे देखेंगे, महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने प्रार्थना के समय किया था। आगे देखिए, गांधी जी का समाधि स्थल राजघाट कहलाता है। विंस्टन चर्चिल ने इन्हें अर्धनग्न फकीर कहा था, ठीक है। इतनी टोटल बातें रही महात्मा गांधी के बारे में। ये सिर्फ एक छोटा व्यू था पूरा उनके बारे में, जहाँ से आपको प्रश्न देखने को मिलते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।